राजनीति और नौकरशाही का चोली दामन का साथ है। नेताओं और अधिकारियों की करीबी के किस्से हम अक्सर सुनते रहते हैं। यही कारण है कि समय के साथ नौकरशाहों का राजनीति से लगाव भी बढ़ जाता है। एक दौर था जब IAS और IPS अधिकारी रिटायर होने के बाद राजनीति ज्वाइन करने के बारे में सोचते थे। इसके पीछे वजह थी कि अपनी नौकरी के दौरान वे राजनीति की बारीकियाँ सीख जाते थे। इससे न केवल राजनीति में उनका सफ़र सरल हो जाता, बल्कि कामयाबी हासिल करना भी आसान हो जाता था। पर अब ये ट्रेंड बदल रहा है। अधिकारियों को अब राजनीति इस कदर भाने लगी है कि उन्हें इसके लिए नौकरी छोड़ने से भी परहेज नहीं है। हम आपको यूपी और देश के कुछ ऐसे अधिकारियों के बारे में बताते हैं। हालिया मामला है प्रवर्तन निदेशालय ईडी के संयुक्त निदेशक रहे Rajeshwar Singh का। Rajeshwar Singh का वीआरएस यानी वॉलेंट्री रिटायरमेंट यानी स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति गए सोमवार 31 जनवरी को स्वीकार हुआ था। कहा जा रहा था कि वे वो वीआरएस लेकर राजनीति में आएँगे, लखनऊ या सुल्तानपुर की किसी सीट से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही। Rajeshwar Singh ने नौकरी से वीआरएस लेने के बाद Bhartiy Janta Party ज्वाइन कर ली। इतना ही नहीं, अगले ही दिन लखनऊ की सरोजनी नगर विधानसभा सीट से पार्टी ने उन्हें अपना उम्मीदवार भी घोषित कर दिया। यहाँ यह भी जान लेना जरूरी है कि सरोजनी नगर से भाजपा की स्वाति सिंह विधायक हैं, साथ ही प्रदेश की सरकार में मंत्री भी हैं। स्वाति ने ही इस सीट पर भाजपा को पहली बार 2017 के विधानसभा चुनाव में जीत दिलवाई थी। बावजूद इसके उनका टिकट काटकर Rajeshwar Singh को उनकी जगह उम्मीदवार बना दिया गया। Rajeshwar Singh के बारे में भी थोड़ा जान लीजिए। IPS पिता के बेटे Rajeshwar Singh 1996 में पीपीएस अधिकारी चुने गए थे। सीओ के पद पर रहते उनकी छवि एनकाउंटर स्पेशलिस्ट की बनी। इसके बाद 2009 में वह ईडी में चले गए। उनके परिवार और रिश्तेदारों में कई अधिकारी हैं। इनकी पत्नी लक्ष्मी सिंह लखनऊ रेंज की आईजी हैं। बहनोई राजीव कृष्ण एडीजी आगरा जोन है। एक और बहनोई वाईपी सिंह IPS रहे, उन्होंने भी वीआरएस लिया था। एक भाई और एक बहन आयकर में अधिकारी हैं। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि Rajeshwar Singh का 11 वर्ष का सेवा काल अभी शेष था। अपने वीआरएस स्वीकृत होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का आभार जताने वाले राजेश्वर कई अहम घोटालों की जांच में शामिल रहे। इसमें 2G स्पेक्ट्रम आवंटन घोटाला, Agusta Westland helicopter deal, Airtel Maxis घोटाला, आम्रपाली घोटाला, नोएडा पूंजी स्कीम घोटाला और गोमती रिवर फ्रंट घोटाले शामिल हैं। इतना ही नहीं, उन्होंने बताया कि ईडी में तैनाती के दौरान घोटालेबाज नेताओं, नौकरशाहों, बाहुबलियों और माफियाओं से उन्होंने 4000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की संपत्तियां जब्त की थीं।
Rajeshwar Singh पाँच साल के लिए प्रतिनियुक्ति पर प्रवर्तन निदेशालय गए थे। पहले उन्हें दो साल का विस्तार दिया गया, बाद में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर उन्हें ईडी में ही समायोजित कर लिया गया। वीआरएस से ठीक पहले वह बतौर संयुक्त निदेशक लखनऊ जोन का ही काम देख रहे थे। कुछ समय पूर्व ऐसे ही एक IPS अधिकारी असीम अरुण अपने वीआरएस को लेकर चर्चा में रहे। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का ऐलान होते ही कानपुर के पुलिस कमिश्नर असीम अरुण ने वीआरएस ले लिया था। इतना ही नहीं, वीआरएस के बाद भी वो अपने पद पर बने रहे। भाजपा नेताओं से मिलते और बावर्दी पुलिसकर्मियों को संदेश देते हुए उनकी फोटो और वीडियो भी मीडिया में आई थी, जिससे ये माना जाने लगा कि अब वे राजनीति में अपनी पारी की शुरुआत करेंगे। हालांकि उन्होंने खुद आगे चल अपने सोशल मीडिया पर इस बात की जानकारी दे दी। हुआ भी यही। असीम अरुण ने भी Bhartiy Janta Party ज्वाइन की और अब वे भाजपा के ही टिकट पर कन्नौज विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में हैं। यूपी के बदायूं जिले में जन्मे असीम अरुण के पिता भी IPS थे। असीम अरुण उन्नीस सौ चौरानवे बैच के IPS अधिकारी हैं। अपने सेवा काल में असीम प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की सुरक्षा में भी शामिल रहे। वो एसपीजी में क्लोज प्रोटेक्शन टीम यानी सीपीजी का भी नेतृत्व कर चुके हैं। लखनऊ के ठाकुरगंज इलाके में आतंकवादी सैफुल्ला के एनकाउंटर ऑपरेशन को लीड करने के बाद असीम चर्चा में रहे थे। याद दिला दें कि यह पूरा घटनाक्रम पिछले यूपी चुनाव के बिल्कुल आखिर में 8 मार्च 2017 को हुआ था। यह मिशन लगभग 12 घंटे तक चला था। यूपी के मेरठ में इनकम टैक्स विभाग की प्रिंसिपल कमिश्नर प्रीता हरित ने भी 20 मार्च 2019 को नौकरी से इस्तीफा देकर कांग्रेस पार्टी ज्वाइन किया था। कांग्रेस ने उन्हें आगरा से लोकसभा का टिकट भी दिया था। हरियाणा की रहने वाली उन्नीस सौ सत्तासी बैच की आईआरएस हरित दलित अधिकारों के लिए किए जा रहे अपने कामों को लेकर चर्चा में रहती हैं। यूपी के अलावा भी देश के विभिन्न राज्यों में ऐसे कई अधिकारी हैं जिन्होंने अपने सेवा से वीआरएस लेकर राजनीति में अपना भाग्य आजमाया। जम्मू कश्मीर के निवासी और साल 2010 बैच के IAS टॉपर शाह फैजल, बिहार की रहने वाली उन्नीस सौ चौरानवे बैच की ओडिशा की IAS अधिकारी अपराजिता सारंगी और छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम रमन सिंह के करीबी माने जाने वाले 2005 बैच के IAS अधिकारी ओपी चौधरी ने भी राजनीति में किस्मत आजमाने के लिए नौकरी से वीआरएस लिया था। अपने बयानों से अक्सर चर्चा में रहने वाले दिग्गज कांग्रेसी नेता मणिशंकर अय्यर ने साल उन्नीस सौ नवासी में राजनीति में आने के लिए वीआरएस ले लिया था। मानव संसाधन राज्य मंत्री सत्यपाल सिंह महाराष्ट्र कैडर के 1980 बैच के IPS अधिकारी थे। साल 2014 में उन्होंने मुंबई पुलिस आयुक्त के पद से इस्तीफा दे दिया था। दिल्ली के सीएम और आप प्रमुख अरविंद केजरीवाल ने साल उन्नीस सौ बानवे में Indian revenue services IRS join किया था। कुछ साल बाद पद से इस्तीफा देकर आरटीआई के लिए काम करने लगे। साल 2006 में केजरीवाल को रमन मैग्सेसे अवार्ड भी मिला था। चुनाव के इन वक्त नेताओं का एक पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी का दामन थामना बेहद सामान्य बात है, पर नौकरशाहों का अपनी नौकरी छोड़कर राजनीतिक पार्टियां ज्वाइन करना और चुनाव लड़ने को हमेशा से ही सामान्य माने जाने पर प्रश्न चिन्ह लगता रहा है। ऐसे नौकरशाहों के अपने सेवा के दौरान निष्पक्ष होने पर भी प्रश्न उठता रहा है। जो भी हो, पर अब ये लोकतंत्र है और यहाँ सब कुछ संभव है।